आज हम डिस्कस करेंगे atmospheric pressure. ये this is very important topic to understand कि जो atmospheric pressure का जो वेरिएशन होता है अलॉन्ग विथ एल्टीट्यूड और क्यों होता है उसके बारे में समझेंगे। Atmospheric pressure को हम बैरोमेट्रिक प्रेशर भी बोलते हैं। ये आप पिक्चर देख सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि वाई atmospheric pressure क्यों होता है। एटमॉस्फेयर में एक गैस का लेयर है, इसमें गैसियस स्टेट में गैसेस रहते हैं अलॉन्ग विथ वाटर वेपर। तो ये जो गैस का जो कॉलम है, ये गैस का ऊपर ये प्रेशर क्रिएट करता है, जिससे इसे ये अर्थ के सरफेस से लेकर के एटमॉस्फेयर टॉप लेयर तक, मान लीजिए हाइट एच वन है और अर्थ के एक सर्टेन हायर एल्टीट्यूड पे एक दूसरा पॉइंट यहाँ है जिसका हाइट एच टू है। एच टू का हाइट जो है टॉप लेयर से लेस देन एच वन है। अब देखिए, सपोज कीजिए यहाँ कोई एक आदमी खड़ा है और दूसरा यहाँ खड़ा है, इसके ऊपर जो प्रेशर लगेगा गैस का वाटर कॉलम इसके रिस्पेक्ट में ज़्यादा लगेगा क्योंकि यहाँ का हाइट ज़्यादा है। सिमिलरली यहाँ जो आदमी रहेगा उसका वाटर कॉलम जो प्रेशर लगेगा वो कम लगेगा। तो इस तरह से हम एल्टीट्यूड ऊपर जाते जाएँगे, क्योंकि ऊपर का पॉइंट फिक्स है, ऊपर का लेयर फिक्स है, तो इसका ये हाइट कम होते जाता है। जिस जैसे कि हम इस लेवल से हाइट ऊपर की तरह जाएँगे, ये हाइट तो बढ़ता है, बट जो एक्चुअल में जो प्रेशर लगता है गैस के कॉलम का वो कम होते जाता है। And that is the reason जैसे ही एल्टीट्यूड ऊपर जाते हैं हमारा atmospheric pressure कम होता है। Atmospheric pressure जो कि बैरोमेट्रिक प्रेशर ही बोलते हैं, मीन सी लेवल पे 1.013 बार एब्सोल्यूट होता है। इसका मतलब इसके अर्थ के ऊपर, अर्थ, अर्थ सरफेस के ऊपर मीन सी लेवल से ऊपर जब जितना ही ज़्यादा जाएँगे उतना ही ये वैल्यू कम होता जाएगा। मतलब it will always lesser than 1.013 bar absolute. Okay, अभी एटमॉस्फेयर जो लेयर है गैस का, उसमें दो मेन कंपोनेंट है। एक है गैसियस फॉर्म वाला जो जिसमें कि लॉट ऑफ टाइप ऑफ, जैसे नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, आर्गन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, हाइड्रोजन है, हीलियम है, नियॉन है, क्रिप्टॉन है ना जीनॉन है। तो ये एक गैस का सर्टेन परसेंटेज है, वो हमेशा सेम प्रोपोर्शन में रहता है। दूसरा कंपोनेंट है, इसी को हम ड्राई एयर भी बोलते हैं। दूसरा जो कंपोनेंट है वो वाटर वेपर है। अभी ये जो ड्राई एयर का परसेंटेज जो है वो सेम प्रोपोर्शन में रहता है और ये हमेशा चेंज नहीं होता है। दैट मीन्स इसका प्रोपोर्शनेट हमेशा सेम रहता है। इसका रीजन ये होता है कि ये एटमॉस्फेयर में कभी कंडेंसेट नहीं होता है, क्योंकि इसका कंडेंसेशन टेम्परेचर बहुत ही लो होता है। इसलिए कभी आपने सुना भी नहीं होगा कि 100 मिलीमीटर ऑफ नाइट्रोजन की बारिश हुई है या 100 मिलीमीटर ऑफ ऑक्सीजन की बारिश हुई है। बट मोमेंट आप देखेंगे जहाँ रेन होता है वाटर वेपर का ही होता है, क्योंकि कंडेंसेशन जो होता है सिर्फ वाटर वेपर का होता है, ना ही ड्राई एयर का होता है। ड्राई एयर का कंपोजिशन हमेशा, क्योंकि इसका कंडेंसिंग टेम्परेचर बहुत ही लो होता है, अगर एटमॉस्फेयर का कंडेंसिंग टेम्परेचर उतना हो जाए तो लोग फ्रीज हो जाएंगे। इसलिए it is always consider as constant. Dry air हमेशा सेम प्रोपोर्शन में रहता है, जबकि चेंज होता है वाटर वेपर का क्वांटिटी, एंड इसकी वजह से आपको हमेशा रिलेटिव ह्यूमिडिटी में चेंजेज आता है। तो चलिए समझते हैं कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या है। मान लीजिए atmospheric air को लिया आपने, किसी कंटेनर में डाल देते हैं और उसको समझते हैं कि क्या होगा। इसको इस फॉर्म में दिखाया है कि ड्राई एयर का प्रोपोर्शन मैंने ज़्यादा दिखाया है एंड वाटर वेपर कम दिखाया है। तो ये दो कंपार्टमेंट, मान लीजिए पूरा ड्राई एयर है, इस कंपार्टमेंट में वाटर वेपर है। अभी चूंकि अनसेचुरेटेड कंडीशन है, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ जो वाटर वेपर है, सपोज इस पोर्शन को हमने मान लिया हंड्रेड परसेंट, तो सपोज ये सेवेंटी परसेंट बढ़ा हुआ है तो ट्वेंटी थर्टी परसेंट अभी भी स्पेस अवेलेबल है। इसका मतलब इसका रिलेटिव ह्यूमिडिटी हो गया सेवेंटी परसेंट। अगर एटी परसेंट इस पूरे हंड्रेड को मान करके एटी परसेंट अगर वाटर वेपर इसमें है तो इसका मतलब रिलेटिव ह्यूमिडिटी एटी परसेंट हो गया। तो इस कंडीशन को बोलते हैं अनसेचुरेटेड कंडीशन, क्योंकि इसमें अभी भी स्कोप है कि वाटर वेपर एकोमोडेट कर सकता है। और इसी चीज को इस फॉर्म में देखिए, जो जी लिखा है उसको ड्राई एयर डिनोट किया हुआ है और जो बी लिखा है वाटर वेपर है। तो जी ने अपना स्पेस ले लिया है और जो बचा हुआ में कुछ बी है और still there is some space available, यहाँ खाली जगह है। तो इसको हम बोलते हैं अनसेचुरेटेड कंडीशन। और अनसेचुरेटेड कंडीशन में रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होता है हमेशा लेस देन हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि इसमें अभी भी स्पेस अवेलेबल है, जैसे यहाँ भी है, तो उसमें एकोमोडेट कर सकते हैं वाटर वेपर।
सैचुरेटेड कंडीशन किसको बोलते हैं? सैचुरेटेड कंडीशन उसको बोलते हैं जहाँ अभी कोई स्पेस अवेलेबल नहीं है, मतलब ड्राई एयर तो ले ही लिया अपनी जगह, वाटर वेपर भी अभी 100% हो गया है, उसमें कोई स्पेस अवेलेबल नहीं है, इसलिए रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% हो गया है। और इस कंडीशन में ही कंडेंसेशन, कंडेंसेशन होता है। जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% हो जाता है तो water vapour will starts condensing, इसी को सैचुरेटेड कंडीशन भी बोलते हैं। समटाइम्स पीपल गेट्स कंफ्यूज कि हायर रिलेटिव ह्यूमिडिटी अगर है गैस में, मतलब atmosphericair में, तो उस वो डेंसर होगा या नहीं। तो एक चीज मैं बता देता हूँ कि जब रिलेटिव ह्यूमिडिटी बढ़ता है तो वाटर के कंटेंट बढ़ते हैं। वाटर का रिलेटिव, मॉलिक्यूलर वेट 18 होता है, which is less than the dry air. Dry air में जितने कंपोनेंट हमने डिस्कस किया था, nitrogen, oxygen, helium, argon, hydrogen, सब मिला के जो मॉलिक्यूलर वेट बनता है ड्राई एयर का वो 28.965। तो ये दो मेन कंपोनेंट हो गए, ड्राई और वाटर वेपर, ये दोनों का कंपोजिशन 100 करना है। तो जैसे ही आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी ज़्यादा कर रहे हैं, इसका मतलब वाटर वेपर का कंटेंट बढ़ा रहे हैं, और वाटर वेपर बढ़ जाने की वजह से ओवरऑल जो मॉइस्ट एयर का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो कम हो जाएगा, क्योंकि लाइटर गैस है ना वाटर वेपर, वो मिक्स हो रहा है। सिमिलरली ड्राई एयर का मैक्सिमम मॉलिक्यूलर वेट होता है 28.96, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जैसे ही कम करते जाएँगे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता जाएगा। इसलिए कंप्रेसर में आप देखेंगे फर्स्ट स्टेज में मॉलिक्यूलर वेट कम रहता है, दूसरे स्टेज में जाने के पहले कंडेंसेशन हो जाता है, इसलिए उसका मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है, क्योंकि कंडेंसेशन में कंडेंसेट वाटर वेपर का होता है इसका, इसलिए मॉलिक्यूलर वेट बढ़ने लगता है। तो हायर स्टेज में आप देखेंगे तो मॉलिक्यूलर वेट हमेशा बढ़ते रहता है मॉइस्चर का in compressor. So thank you.